आज मैं बनाने वाली हूँ Anda curry. Anda curry तो कई बार खाए होंगे, लेकिन इस तरीके से Anda curry एक बार ज़रूर बनाइएगा, ट्राई करिएगा। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा। अगर मेरे चैनल पर नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Anda curry बनाने के लिए सबसे पहले हम गैस को जला लेंगे। इस पर डाल रख देंगे करछी। जो भी आपके पास इस तरीके से गहरा वाला करछी बर्तन हो उसमें आप बना सकते हैं अंडा। तो इसमें डाल देंगे सरसों का तेल एक चम्मच, हल्का सा गर्म होने देंगे, जीरा डाल देंगे इसमें स्वाद के लिए। अब एक अंडा उठाएँगे, इसमें तोड़ के हम डाल देंगे। गैस को बिल्कुल धीमा रखेंगे। अब इसके ऊपर से छिड़क देंगे हल्का सा नमक। आप चाहे तो काली मिर्च का पाउडर भी छिड़क सकते हैं। पाँच से सात सेकेंड बाद इसे हम पलट लेंगे। पाँच से सात मिनट हो चुका है। चम्मच से हम अच्छे तरह से इसे पलट लेंगे आराम से। इधर भी हम चार से पाँच सेकेंड के लिए पका लेंगे पहले। दस से बारह सेकेंड बाद इसे हम चेक करेंगे। बिल्कुल अच्छे तरह से ये दोनों तरफ से सिक गया है। अब इसे हम एक बर्तन में निकाल लेते हैं। फिर उसी तरह से हम दूसरा भी अंडा तोड़ के इसमें डाल देंगे, नमक डाल देंगे, काली मिर्च का पाउडर छिड़क देंगे। जैसे हल्का सा सिक जाए तो इसे हम पलट लेंगे, आराम से पलटेंगे। फिर दोनों तरफ से हम सेक लेंगे। आठ से दस सेकेंड लगा है एक अंडा सेकने में। तो हमने यहाँ सारा सेक के तैयार कर लिया है, बर्तन में रख लिया है, सब बना के रेडी कर लिया है। अब हम बनाएंगे Anda curry. तो हमने यहाँ सरसों का तेल ले लिया है, कढ़ाई में अच्छे से गर्म कर लिया है। इसमें डाल देंगे कुछ खड़े मसाले, जीरा है, काली मिर्च, छोटी इलायची, बड़ी इलायची है, दालचीनी है, तेज़पात पत्ता है, लाल मिर्चा है। इसे हल्का सा भून लेंगे हम, जिसे हल्का सा भून जाए मसाला तब इसमें ढेर सारा बारीक कटा हुआ लहसुन डाल देंगे। लहसुन डाल देंगे। लहसुन डालने के बाद हल्का सा हम लहसुन को पका लेंगे। प्याज डाल देंगे। प्याज को अच्छे तरह से चला लेंगे। गैस को मीडियम टू रखेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे नमक, ताकि प्याज अच्छे से गल जाए। प्याज को अच्छे तरह से चला लेंगे। प्याज को दो मिनट के लिए पहले कुक करेंगे, उसके बाद से हम इसमें टमाटर डालेंगे। तो हमने यहाँ इसमें टमाटर डाल दिया है। टमाटर डाल के इसे चला लेते हैं। पाँच से छः मिनट के लिए इसे ढक के कुक करेंगे। गैस को बिल्कुल धीमा कर देंगे। पाँच से छः मिनट बाद फिर हम इसे चेक करेंगे। पाँच से छः मिनट हो चुका है। अब इसमें हम डाल देंगे कुछ मसाले। मैं बिल्कुल कम मसाले से डाल के बना रही हूँ। तो इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा गरम मसाला, आधा चम्मच के लगभग। और इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्चा पाउडर कलर के लिए। आप चाहे तो इसमें हल्दी भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं हल्दी लास्ट में डालूँगी, अभी नहीं डालूँगी। तो हरी मिर्च इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से हम चला लेंगे और मसाले को पाँच से छः मिनट के लिए और पकने देंगे थोड़ा सा पानी डाल के।
अच्छे तरह से चला लेते हैं। मसाले को पाँच से छः मिनट के लिए पहले पका लेते हैं। अब मसाले को फिर हम चेक कर लेते हैं। पाँच मिनट हो चुका है, मसाले को बिल्कुल अच्छे तरह से पक चुका है। तलवे से छोड़ दिया है प्याज तेल, आप देख सकते हैं। इसे अच्छे तरह से चला लेते हैं पहले। अब इसमें हम डाल देंगे पानी। पानी में यहाँ डेढ़ गिलास इसमें पानी डाल रही हूँ, क्योंकि जब ये पकेगा ना तो पानी कम होगा, इसलिए मैं थोड़ा सा ज़्यादा पानी इसमें डाल रही हूँ। इसे चला लेते हैं। थोड़ा सा इसमें हल्दी डाल देंगे, इसे चला लेंगे। ढक के पाँच मिनट के लिए पहले कुक करेंगे, पानी को अच्छे से पका लेंगे। उसके बाद से हम इसमें अंडा ऑमलेट डालेंगे। अंडा ऑमलेट बनाया हुआ इसमें हम डाल देते हैं। गैस को मीडियम टू रखेंगे। अब इसे हल्के हाथ से इसे चला लेते हैं। दस मिनट के लिए बिल्कुल धीमी आंच पे इसे कुक करेंगे। दस मिनट बाद फिर हम चेक करेंगे। दस मिनट हो चुका है। अब इसे हम फिर चेक कर लेते हैं। इसे चला लेते हैं हल्के हाथ से। देखिए बिल्कुल तरी नहीं है इसमें, इसलिए मैं डेढ़ गिलास इसमें पानी डाली थी। अब इस गैस को बंद कर देते हैं। गरम गरम इसे रोटी चावल के साथ इसे सर्व कर लेते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।